दोस्तों, आज मैं एक ऐसे प्रोजेक्टर का रिव्यू करने वाला हूं जिसका रिव्यू वीडियो मैंने ऑलरेडी अपने चैनल पे डाल रखा है और इस प्रोजेक्टर को मैं तीन महीने से यूज़ कर रहा हूं और तीन महीने के बाद इस प्रोजेक्टर का after three month use review जो है लेके आ रहा हूं मैं। वैसे तो दोस्तों इस चैनल पे मैंने बहुत सारे प्रोजेक्टर का रिव्यू किया है, मगर इस प्रोजेक्टर को मैंने पर्सनल यूज़ के लिए अपने पास में रखा है, यानी कि इस प्रोजेक्टर को मैंने परचेस किया है ट्रेंडिंग गैजेट से और ये प्रोजेक्टर है Zeb L P four thousand. अब दोस्तों बहुत सारे भाई कमेंट करते रहते हैं कि कौन सा प्रोजेक्टर अच्छा है, कौन सा प्रोजेक्टर लेना चाहिए। तो अभी के टाइम में मैंने जितने भी प्रोजेक्टर रिव्यू किए हैं और मेरा जो कंक्लूजन है या फिर मेरा जो सोच है वो ये है कि आप मार्केट से कोई भी प्रोजेक्टर अपने बजट के हिसाब से, अपने रिक्वायरमेंट के हिसाब से परचेस करते हैं तो वो आपके लिए बेस्ट ही है। बस फर्क कुछ इतना होता है कि किसी में ब्राइटनेस ज़्यादा होती है, किसी में ब्राइटनेस कम होती है, किसी की पिक्चर क्वालिटी थोड़ी अलग होती है, कोई कलरफुल होता है, किसी प्रोजेक्टर की कलर थोड़ी डीप होती है, किसी की लाइट होती है, किसी का कलर टोन वार्म होता है, किसी का कलर टोन कूल होता है। तो दोस्तों जब भी आप प्रोजेक्टर परचेस करने की सोचते हैं या फिर करना चाहते हैं तो सबसे पहले जो है आप आपका बजट देख लीजिए और उस बजट रेंज में आपको आपकी रिक्वायरमेंट के हिसाब से कौन सा प्रोजेक्टर मिल रहा है वो आप परचेस कर सकते हैं। तो वैसे ही इस प्रोजेक्टर को मैं मैंने रखा अपने पर्सनल यूज के लिए। प्रोजेक्टर काफ़ी अच्छा है, एंड्रॉइड वर्जन है, मगर मैं एंड्रॉइड वर्जन यूज़ नहीं करता हूँ, फाइव टीवी स्टिक यूज़ करता हूँ और फाइव टीवी स्टिक के थ्रू ही मैं यूट्यूब, नेटफ्लिक्स, प्राइम, हॉटस्टार जैसे प्लेटफॉर्म का कंटेंट देखता हूँ। और इस प्रोजेक्टर को हर रोज़ लगभग दो से ढाई घंटा मैं यूज़ करता हूँ, वो भी रात के समय, क्योंकि दिन के टाइम उतना वक्त होता नहीं है कि मैं प्रोजेक्टर यूज़ करूँ। और दोस्तों जब से मैं इस चैनल पे प्रोजेक्टर का रिव्यू स्टार्ट किया हूँ, मेरा पहला प्रोजेक्टर वीजीटेक वी सिक्स, उसके बाद से मैं टीवी देखना छोड़ चुका हूँ। यानी कि टीवी पे जो कंटेंट है वो कभी कभार ऐसे देख लेता हूँ, मगर मैक्सिमम टाइम जो भी कंटेंट देखना होता है, ज़्यादातर मैं मूवी देखना पसंद करता हूँ, तो मूवी वगैरह देखना हुआ या फिर यूट्यूब पे कोई कंटेंट देखना रहता है तो मैं बड़े स्क्रीन पे ही देखता हूँ। चाहे पहले मैं वीजीटेक यूज कर रहा था उस वक्त भी और अभी इस प्रोजेक्टर पे भी। अब दोस्तों बात करते हैं इस प्रोजेक्टर का जो तीन महीने का मेरा एक्सपीरियंस है क्या है और ये प्रोजेक्टर कैसा परफॉर्म किया है। तो दोस्तों रिसेंटली अभी मैंने इस प्रोजेक्टर का दो और वीडियो मैंने डाला था डस्ट से रिलेटेड। तो इस प्रोजेक्टर में एक कंप्लेन मुझे जो मिली वो ये कि इसमें जो डस्ट फिल्टर दिया है वो काफ़ी पतला है और बहुत छोटा है। इस वजह से दोस्तों इसमें जो है डस्ट काफ़ी जल्दी आ जाता है स्क्रीन पे। जैसे कि आप मेरे लास्ट दो वीडियो देख सकते हैं, जिसमें पहले मैंने नीचे का कैप ओपन करके क्लीन करने की कोशिश की थी, मगर वहाँ पर जो है सही से प्रॉपर क्लीन नहीं हो पाया था। उसके बाद में सेकंड टाइम में जब मैंने इस प्रोजेक्टर फुल ओपन किया उसके बाद में ये प्रॉपर तरीके से क्लीन हुआ। तो यहाँ पर ये एक इशू है। इसके अलावा दोस्तों इस प्रोजेक्टर में मुझे कोई भी कमी नहीं नज़र आई। इस प्रोजेक्टर से मुझे वही साइज का स्क्रीन मिला जो नॉर्मली बाकी प्रोजेक्टर दे देते हैं। 19-20 का किसी का ज़्यादा या किसी का कम हो सकता है। बात करें ब्राइटनेस की, ये ब्राइटर प्रोजेक्टर नहीं है दोस्तों, मगर फिर भी ये 12 फीट के डिस्टेंस में जो ब्राइटनेस देता है वो काफ़ी है, क्योंकि ये एक प्रोजेक्टर है। और हमेशा मैं कहता हूँ कि किसी भी प्रोजेक्टर का बेस्ट रिजल्ट जो है आपको डार्क रूम में ही मिलता है। तो चाहे आप 100 इंच का स्क्रीन क्रिएट करें या फिर 200 इंच का स्क्रीन, आपका अगर इन्वायरमेंट डार्क है तो आपको उस प्रोजेक्टर का बेस्ट रिजल्ट देखने को मिलेगा। और बात करें फिर कॉर्नर ब्लर की, तो हर प्रोजेक्टर आपको 100% ब्लर फ्री एक्सपीरियंस नहीं दे सकता, चाहे आप महंगे से महंगे प्रोजेक्टर ही क्यों ना परचेस करें। मगर ये भी जो है हर प्रोजेक्टर में अलग अलग है, किसी में थोड़ा ब्लर ज़्यादा देखने को मिलता है, किसी में कम। इसमें भी है ब्लर, मगर जब आप कंटेंट देखते हैं और आपका फोकस सेंटर में रहता है तो वो ब्लर जो है उतने नहीं लगते देखने में और आपको महसूस नहीं होता है कि ब्लर है। बहुत से भाइयों का ये भी सवाल होता है कि किसी भी प्रोजेक्टर को हम कितने साल तक यूज़ कर सकते हैं या फिर कितने साल तक ये हमारे पास में रह सकता है। तो इस चीज़ को कह पाना मुश्किल है क्योंकि ये एक इलेक्ट्रॉनिक्स आइटम है और थोड़ी सी भी गड़बड़ी, थोड़ी सी भी चूक, चाहे जाने या अनजाने में प्रोजेक्टर को डैमेज कर सकती है या फिर ख़राब कर सकती है। तो यहाँ पर कंपनी आपको एक साल की वारंटी देती है, तो इतनी श्योरिटी तो रही है कि एक साल तो आप चला ही सकते हैं। और जो ब्रांड होते हैं वो आफ्टर सेल सर्विस भी प्रोवाइड कर देते हैं, तो वारंटी के बाद भी अगर किसी तरह का प्रॉब्लम होता है तो जो है ये रिपेयर हो जाएगी। मगर कंडीशन यही होता है कि आपको जो है कंपनी को भेजना पड़ता है प्रोजेक्टर, आपके लोकल एरिया में जो है कोई सर्विस सेंटर आपको नहीं मिलेगा। तो ये एक दिक्कत जो है आपको वारंटी पीरियड में भी और आफ्टर वारंटी सर्विस में भी देखने को मिल सकती है। अब दोस्तों जैसे कि मैंने कहा कि इस प्रोजेक्टर में जो डस्ट है काफ़ी जल्दी स्क्रीन पे आ गया था और डस्ट क्लीन करने के बाद में ये फिर से नए प्रोजेक्टर की तरह ये रिजल्ट दे रहा था और इसकी ब्राइटनेस भी जो है काफ़ी अच्छी हो गई थी, क्योंकि डस्ट जमने की वजह से जो पिक्चर क्वालिटी है या ब्राइटनेस जो है वो थोड़ी डल हो जाती है। तो अभी तक की इस प्रोजेक्टर के यूज में इस प्रोजेक्टर से मुझे कोई भी कंप्लेंट नहीं मिला है, सिर्फ और सिर्फ इसका जो डस्ट का एक इशू है वही एक इशू है। इस प्रोजेक्टर की ब्राइटनेस, पिक्चर क्वालिटी काफ़ी बढ़िया है और उम्मीद करूंगा कि आने वाले टाइम में भी ये प्रोजेक्टर मेरे पास में रहे और कोशिश यही रहेगी कि इस प्रोजेक्टर को मैं ज़्यादा से ज़्यादा समय तक यूज करूं। तो दोस्तों ये था Zeb L P four thousand projector का three month after use review. इसके अलावा जो प्रोजेक्टर को लेके मेरे जो ओपिनियन थे वो मैंने आपके सामने में रखे। उम्मीद करूंगा दोस्तों कि ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। प्रोजेक्टर से रिलेटेड कुछ और पूछना है, कुछ जानना है तो आप नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हैं। चैनल पे नए हैं, पहली बार हमारे चैनल के वीडियो को देख रहे हैं, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो भाई प्लीज जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि इस चैनल पे projector, projector screen, sound bar, home theatre system जैसे प्रोडक्ट का अनबॉक्सिंग और रिव्यू मैं लाता रहता हूं। आज का वीडियो बस इतने ही, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद, जय हिंद।